सभी को नमस्कार। The thief's story tenth class की बुक फुटप्रिंट्स विदाउट फीट का दूसरा अध्याय है और इसे रस्किन बॉन्ड ने लिखा है। यह कहानी पंद्रह साल के एक युवा लड़के ने सुनाई है जो एक कुशल चोर है और अपने तलाश में रहता है कि किसे चोरी का शिकार बनाया जाए। कहानी के अंत तक आपको पता चल जाएगा कि क्या कथाकार अपने अगले लक्ष्य को खोजने में सक्षम हुआ या नहीं हुआ। इसके जैसा कि मैंने पहले बताया, लेखक रस्किन बॉन्ड है और कथावाचक एक युवा लड़का है जो अपनी चतुराई के कारण बहुत सफल चोर है। वह एक कुश्ती के खेल के दौरान अपने नए लक्ष्य अनिल से मिलता है। अनिल एक 25 वर्षीय दुबला, लंबा और सीधा साधा इंसान है। कथावाचक ने अनिल को हरि सिंह के रूप में अपना परिचय दिया। कथाकार हर महीने अपना नाम बदल लेता है ताकि वह पुलिस से बच जाए। वे थोड़ी देर के लिए कुश्ती के बारे में बात करते हैं और फिर हरि सिंह अनिल से पूछता है कि क्या वह उसके लिए काम कर सकता है, लेकिन अनिल कहता है कि वह उसे पैसे नहीं दे सकता था। फिर हरि सिंह को खुद पर संदेह होने लगा कि अगर उसने गलत व्यक्ति को तो नहीं चुन लिया। अब हरि सिंह अनिल के पास जाता है और उससे कहता है कि अगर वह उसे सिर्फ खाना खिला सकता है तो बदले में वह अनिल के लिए खाना बना सकता है। अनिल ऐसा करने के लिए सहमत हो जाता है और उसे जुमना स्वीट शॉप के ऊपर बने हुए अपने कमरे में लेकर के जाता है। जो खाना हरि सिंह उस रात बनाता है इतना खराब और बेस्वाद होता है कि अनिल उसे आवारा कुत्ते को दे देता है। अब अनिल उसे वापस जाने के लिए कहता है, लेकिन हरि सिंह सिर्फ मुस्कुराता रहता है। इससे अनिल का दिल पिघल जाता है और वह हरि सिंह को खाना बनाना सिखाने का फैसला कर लेता है। बाद में वह उसे लिखना भी सिखाता है और नंबर जोड़ना भी सिखाता है। अब हरि सिंह बहुत खुश है और आभारी है, क्योंकि वह जानता है कि अगर वह शिक्षित हो जाता है तो वह अधिक पैसे कमा सकता है। अब हरि सिंह अनिल के लिए छोटे-मोटे काम करने लगता है, जैसे कि चाय बनाना और बाजार से सामान लाना। यह सामान लाने में हरि सिंह हर दिन लगभग एक रुपये का घपला कर लेता है, लेकिन अनिल कभी भी नहीं पूछता है। अनिल के पास कोई पक्की नौकरी नहीं है। वह पत्रिकाओं के लिए लेख लिख करके कुछ पैसा कमाते हैं। वह लापरवाही से खर्चा करता है और भविष्य के बारे में कोई भी योजना नहीं बनाता है। हरि सिंह पढ़ा लिखा नहीं है, इसलिए अनिल को लिखने के लिए पैसे मिलते हैं। यह विचार उसके लिए अजीब है। इस समय हरि सिंह धैर्यपूर्वक चोरी करने के लिए सही समय का इंतजार करता है।
एक शाम अनिल नोटों का एक छोटा बंडल लेकर के आता है। वह हरि सिंह से कहता है कि उसने एक प्रकाशक को अपनी पुस्तक बेचकर छः सौ रुपये कमाए हैं। अनिल यह बंडल सोते समय अपने गद्दे के नीचे रख देता है। अब हरि सिंह को लगता है कि यही समय है पैसे चुराने का, और वैसे भी ये पैसे तो वह बर्बाद कर देगा, इसलिए वह सोचता है कि उसे लूटने का सही समय है। हरि का मानना है कि एक लापरवाह आदमी को लूटने में कोई आनंद नहीं है, क्योंकि कभी-कभी वह यह भी नहीं देखता कि उसे लूट लिया गया है। रात के समय हरि अनिल के कमरे में जाता है और गद्दे के नीचे से पैसे निकालता है। उस पैसे से हरि एक दो हफ्ते में अमीर आदमियों की तरह रह सकता था। अब हरि साढ़े दस बजे लखनऊ ट्रेन पकड़ने के लिए रेलवे स्टेशन पहुँचता है, लेकिन किसी कारण से वह ट्रेन में नहीं चढ़ पाता है और उसे उसका विवेक ऐसा करने की अनुमति नहीं देता। वह अनिल जैसे व्यक्ति को धोखा देने और उसके विश्वास को नष्ट करने के लिए खुद को दोषी महसूस करना शुरू कर देता है। इस तरह से ट्रेन चली जाती है और हरि अकेला रह जाता है। उसके पास कोई दोस्त भी नहीं है, तो वह वापस अनिल के पास जाने के लिए सोचने लगता है। लालची आदमी डर दिखाता है, अमीर आदमी क्रोध दिखाता है और गरीब आदमी स्वीकृति दिखाता है। उसके लिए कैसे अलग-अलग लोगों को लूटने के बाद प्रतिक्रियाएँ आएंगी, यह वह रास्ते में सोचने लगता है। वह मैदान में एक बेंच पर बैठता है और फिर जोरदार बारिश होने लगती है। हरि और सारे नोट भीग जाते हैं। हरि अनिल के स्वभाव के बारे में सोचते हैं कि कैसे उसने हरि के साथ प्यार और सम्मान के साथ व्यवहार किया था। जब हरि वापस पहुंचता है तो वह नोटों को ध्यान से बिस्तर के नीचे सरका देता है। अगले दिन हरि के उठने से पहले ही अनिल चाय बना चुका था। अनिल हरि को पचास रुपए का नोट देता है जो अभी भी गीला है। अब हरि को लगता है कि वह पकड़ा गया है, लेकिन अनिल उससे कुछ भी नहीं कहता है। वह हरि को विश्वास दिलाता है कि अब उसे नियमित रूप से पैसे देगा और दोनों एक दूसरे को देख करके मुस्कुराते हैं। हम इस कहानी से यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि अपराध और भय से भरी इस आधुनिक दुनिया में किसी पर भी भरोसा करना मुश्किल है, लेकिन कभी-कभी एक व्यक्ति को बदलने के लिए प्यार की ज़रूरत होती है। आजकल ऐसे लोगों को ढूंढना बहुत मुश्किल है जो आपको बिना किसी शर्त प्यार करते हैं और बदले में कुछ भी उम्मीद नहीं कर सकते हैं। तो सारांश यह है कि बुरे इंसान को भी बदला जा सकता है, जिस प्रकार हरि में बदलाव आया।